जय हिंद एस्पिरेंट्स। तो united nations ने अपनी ताजा जारी की गई एक रिपोर्ट में भारत की काफी सराहना की गई है और भारत में उठाए गए जो कदम हैं उनकी भी यहां पर काफी तारीफ हुई है। तो 12 साल के बाद यानी कि 2010 के बाद पहली बार ऐसा मौका आया है कि UN ने INDIA का नाम अपनी एक रिपोर्ट से हटा दिया गया है और वो जो रिपोर्ट है वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिपोर्ट है जो Children and Armed Conflicts और ये जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जो वॉर्स हैं, इनका बच्चों के ऊपर क्या असर पड़ता है, इसके ऊपर जो रिपोर्ट लाई जाती है, इसमें से INDIA का नाम हटा दिया गया है। तो आप ये देख सकते हैं कि ये जो न्यूज है ये काफी जरूरी न्यूज रही that after 12 years UN drops India from its report on children and conflict. And this is the first time since 2010 that India has not been named in the report alongside countries like Burkina Faso, Cameroon, Lake Chad Basin, Nigeria, Pakistan and Philippines. Clear? तो ये रिसेंटली आज ही यहां पर ये जो न्यूज है ये जारी की गई है और यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल जो है उन्होंने कहा है कि यहां पर भारत का जो नाम है इस लिस्ट से इसलिए हटाया गया है क्योंकि भारत की सरकार के द्वारा कुछ सराहनीय कदम यहां पर उठाए गए हैं। यहां पर बात की गई है स्पेसिफिकली जो जम्मू कश्मीर का इलाका है जहां पर सरकार ने बच्चों को बचाने के लिए जो आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट और एक इंसर्जेंसी के खिलाफ काउंटर टेररिस्ट मेजर्स है, इनका बच्चों के ऊपर जो इंपैक्ट पड़ता है उसे बचाने के लिए जो कदम उठाए गए हैं उनकी यहां पर काफी सराहना की गई है। यह कहा गया है कि पहले भारत का नाम यहां पर होता था, ठीक है, और उसका प्राइमरी रीजन था क्योंकि जो बॉयज हैं उनको आर्म्ड ग्रुप्स के द्वारा यहां पर यूज किया जाना and detention of boys by the security forces. Clear? यहां पर एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जो है वो भी जारी की गई है to map the cooperation and collaboration on child protection issues that were developed earlier by the Indian government. Clear? तो यहां पर यह बताया गया है कि काफी कदम जो हैं बच्चों के आ, सुरक्षा के लिए जो सरकार के द्वारा उठाए गए हैं उनमें से एक महत्वपूर्ण कदम है जो सिक्योरिटी फोर्सेस को ट्रेन किया गया है for protection of children. Moreover, it has been highlighted that the suspension of use of pellet guns by security forces is also a major step that has been taken. इसके अलावा देश भर में जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है, प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन एक्ट है, इनका एम्पावर किया जाना भी काफी एक महत्वपूर्ण कदम है जो सरकार के द्वारा यहां पर उठाया गया है। क्लियर? सो इन सभी मेजर्स को देखते हुए INDIA का नाम जो है 2023 में इस रिपोर्ट से हटा दिया गया है और ये यहां पर UN secretary general Antonio Guterres के द्वारा मेंशन किया गया है। क्लियर? तो आप ये देख सकते हैं कि देश भर में ये एक काफी महत्वपूर्ण कदम है जो उठाया गया है, ठीक है। और यहां पर ये जो रिपोर्ट है ये स्पेसिफिकली INDIA का नाम यहां पर हाईलाइट करती है क्योंकि इससे पहले बताया गया था कि हर साल भारत का नाम इस लिस्ट का हिस्सा होता था।
तो ऐसी और महत्वपूर्ण जानकारियों को जानते रहने के लिए Testbook supercoaching CDS CAPF AFCAT के यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको defence exams के लिए और सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जनरल अवेयरनेस का और सभी सब्जेक्ट्स का एक बेस्ट कंटेंट आपको अवेलेबल में होता रहे। इसी के साथ साथ आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आज यहां पर मौका है जहां पर आप अप टू 90% डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं Testbook SuperCoaching के सब्सक्रिप्शन पर। तो डिफेंस कोर्सेज के लिए चाहे CDS हो, AFCAT हो, CAPF एग्जाम हो या फिर एसएसबी इंटरव्यू हो, उसकी तैयारी का मौका मत छोड़िए। जोश कोड का इस्तेमाल कीजिए और Testbook की टीम जो है, सुपर टीचर्स की टीम, उसके साथ तैयारी करते रहिए। तो अगले सेशन में आपके लिए और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर मैं आऊंगा। Okay, so please tune in to this YouTube channel and get all the latest updates timely. See you all in the next session. जय हिंद।